और ब्रेक के बाद फिर मिलने यार रहमतली आलमी इल्हाम जाजामा है तेरा कुर्या अमामा है तेरा मिंबर तेरा अर्श बर्वरी यार रहमतली आलमी यार रहमतली आलमी कुर्पे आलमी तेरा ज़रे अल्फक रुख रुख रीति तेरा रादन आई नाई रहमत बद्बदन सांसे चरा रागे मुफ़फ़ण कुर्बे नाई तेरा गरे अल्फक रुख रुख रीति तेरा रादन खुशबो तेरी जोए करम आँखे तेरी बाबा हरम नूरे अज़र तेरी जबी यारमत बद्ब आरमी यारमत बद्ब आरमी तेरी खमोशी बीज़ा नीदे बीबी तेरी जगे तेरी खमोशी बीज़ा नीदे बीबी तेरी जगे तेरी खयाया तेरी पापा का हर लम्दा पैगंबर लगी तेरी खयाया तेरी पापा का हर लम्दा पैगंबर लगी खयर बशे रुतबा तिरा खयर बशे रुतबा तिरा आवाज रुतबा तिरा आवाज तेरे सामई या रहुमत अलिल आरमी या रहुमत अलिल आरमी इल्हाम जाजाम है तेरा कुर्या अमामा है तेरा कुर्या अमामा कुर्या अमामा कुर्या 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 रहाएं इस्लाम के उनका एहतराम उनके जाके उनके वसीले से मांगना इसमें कोई श्काल नहीं है रादरा नहर अन्युनत के मुफ्ती को माशालला से सारी दुनिया में तबलीग की जिम्मेदारी उठाने वाले डॉक्टर साम मौजूदें यहां पर वसीला जाइज है मुकामातِ मुक्दसा का हो या उन हस्तियों का हो जो इत्बाहे खत्मी मरतबत में जिन्दा रहे और उसी पे जिन्दगी का एक्तिताम की मैं जो उस वक्त गुफ्तू करा था उस वक्त आपके एक जुम्ले को मैं जरा सा वजाहत कर दूँ मैं आपका आपने जब मपोग्राम की अप्चिदा करी उसमें कहा आपने कि शिर्क ना करें बंदा उसके अलावा जो गुणामर्दी आए करें मैं नहीं कहा रभ रभ ताला ने फ्रमाई लोगा अल्ला ने कहा मैं सब गुणामर्दी कर दूँगा शिर्क माफ माफ निकरूँगा बे कि अंजर्दी करें बिल्कुल यह कहा जाता है यह एक समझाने के लिए दिजा है, अधिया है, फुरान पांग की आयत मुबारका, जब यह बियानी की जाए तो साथ में इसके तश्रीफ दी जाए, जब देखें, गुना की अज़ादत तो आल्ला दे नहीं रहा, नावदु बिल्ला हमारे तो हमानी नहीं कि अल्ला को किसी गुना की अज़ादत दे लेकिन जान बूच के जो गुना करो, उस गुना पे तुम खाइम रहो, उस गुना गुनाए कभी रख उसको माफ नहीं करूंगा, कि तुम्हे आखली वक्त तक तौफिग नहीं हुई कि मेरी बारगाम में आके तुम मुझसे तौबा करते हैं, पना मांगते हैं, अपने ग बड़ा तो कोई नभी, फिर मादरजाद नभी, फिर बगार बाप के पैदा हुवे नभी, यानि रूह आखला, अजद इसा आखला, रूह आखला, तो अब उनके बारे में अगर लोग एक हद से जादा वो तजावस करते हैं, उनके इहतराम में, और जादा मुबालगा कर तो अखला ने इनको भी रोग दिया है, जिनको तुम अल्ला के लावा पुकारते हूँ वो शरी, तो हम भी तो बाश वकात इहतराम करते हैं बहुत ज़्यादा तो उस एहतराम की हद की है, उसका दर्जा की है, जहां पर आके हमें रुखना है, और जहां से हम खुदा नहा वस्ता किसी अल्ला तना की शान में बेद्वी के उस्ताखना हो जाए लेकिन किस तरह Enlar U पृज़ फृजण आखी शनी के मेरे इजन से सब पकुछ पया रहा होता हैавайकम के मेरे इजन से सब कुछ कूछ काम करता है लेहाद मालुम हूगा बलके बिद्निल्ह, अगर कोई पड़े, अगर कोई पड़े, इतनी आयत पड़े था, इसका मतलब कोई शफात नहीं करेगा, लेकिन जिसको अल्लह तबारक बताले इजन आता फरमाएगा, और आपने का मजारात पर जाने कि देखें, और इसन नजूर पाक कोई अता किया जा रसूलों में से, तमाम रसूलों में से भी शफात का, अगर दर्जा किसी को है, तो वो हमारे नभी पाक से, पहली शफात होगी ही, कि आख़े काईनात, हुजूर अकरम असलों ने पहा कि सबसे पहले शफात का दर्वादा मैं खरूँगा, सबसे पहले मुझे इजन दिया जाएगा, और वो जो नफसी नफसी पुकार रहे होंगे, वो सारे के सारे मेरे लिवाए हम्द, मेरे घंडे तरे, जो हम्द का घंडा उसमें जमाओंगे, मैं अल्ला की बारका में जाओंगा, और पहली शफात क्या होगी, कि ए रब्बे काईनात, हिसाब किताब का अगास फर्मा दे, यह जो योम हशर का दिन है, बड़ा तबील हो गया है, लोग बिलकुल मर गए, किसी को इधर तक पसीना, किसी को इधर तक पसीना, और गरम हवाएं और सूरच सवानी, उस सारी चीज़े हैं, लेकिन मैं यहाँ पर यह बताऊंगा, कि आपने यह फर्माएंगा पर जाने के लिए देखें, कुरान मजीद, बुरहन रशीद, जब यह कहता है, कि अबादत करो, तो इबादत का माना है, कि इन्तिहाई ताजीम करना, लेकिन क्या समझ कर, खुदा समझ कर, अपना इलह समझ कर, अपना परवर्दिगार समझ कर, अपना खालिक समझ कर, जब अगर कोई ताजीम करता है तो ऐसी ईजाफ ताजीम इबादत नहीं इताथ बनती है और इताथ aahtनीलई आललह की भी इताथ रसूल की भी यानी इबादत फक्त बादत ला की लेकिन अकीदा क्या था خुआ था मुझा मुझा की व attachments ला समझकर اللہ کا ولی ہے ये खुदा नहीं है ये समझ कर आप उसकी ताजीम करेंगे तो इतात कहलाएगा ये अदब कहलाएगा ये अबादत नहीं कहलाएगा लेकिन अगर आपने किसी को खुदा समझ कर आप किसी नभी की वारगाह में चले जाए खुदा समझ कर आपने उससे खिताब कर लिया तो शिर्क हो जाएगा खुदा का बंदा समझ कर जितनी भी ताजीम करेंगे वो ताजीम का इंतिहा पर भी चले जाएंगे तो हुदूर एकरम तारदार काइना की कबर अनबर से तोस्तुल करते रहे बारिशों की अमलमुमीन आईशा से लिका से किसी ने कहा कि बारिश नहीं हो रही आपने फर्माए कि रसुल ला की कबर अनबर है वहां सुराख किया आज भी वो अलामती सुराख वहां पर मजूद है वो इतनी बारिशे हुई जब असमान में देखा वराहराथ हया आई इतना वर्ता कि वो आमुल फतक बन गया वो खुछाली का साल बन गया कुछ चीजे समझने के लिए मैं कोट करके आपके सामने पेश करें ताकि आप उसे जादा बेहतर समझा सेके इसी आएत मुबारका के जिसको मैंने शुरू में भी रखा था और उन्हों ने अल्ला को छोड़कर अपने आलमों और मेशादा